हेलो दोस्तों, आप सभी इस वक्त बात करेंगे यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग स्टॉक के बारे में, जिसके अंदर काफ़ी कुछ दोस्तों बड़े डिसीजन कंपनी तरफ से लिए जा रहे हैं, वो भी करोड़ों के। तो इस कंपनी में निवेश करना चाहिए क्या, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। शेयर का प्राइस देखेंगे तो 98 रुपीज़ पर ओनली आपको मिल रहा है और इसमें आप बल्क क्वांटिटी खरीद कर बेनिफिट ले सकते हैं क्या, वो भी डिस्कस करेंगे। छोटे प्राइस का शेयर है बोलकर यहाँ पर इसमें हमने इन्वॉल्व होना चाहिए या कंपनी के फंडामेंटल में पावर है बोलकर हम इसमें निवेश करें क्या, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। पॉइंट टू पॉइंट देखिए, एक एक यहाँ पर जो कंपनी का डिटेल्स का इंफॉर्मेशन है वो हम यहाँ पर आइडेंटिफाई करने वाले हैं, आपको देखकर समझ में आएगा। मैं बात कर रहा हूँ देखिए आरबीएल कंपनी के बारे में, जो यहाँ पर बैंक है और उसके अंदर काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट देखने को मिलते हैं। पहले मैं आपको इस कंपनी का बिजनेस स्ट्रक्चर और बाद में बाकी की चीज़ें बता देता हूँ। आरबीएल बैंक का शेयर अभी यहाँ पर 98 रुपीज़ पर चल रहा है। कंपनी बैंकिंग के रिलेटेड बिजनेस करती है, अच्छा खासा होलसेल बैंकिंग का एंड रिटेल बैंकिंग का इसका बिजनेस है। आप बोलेंगे सर होलसेल और रिटेल बैंकिंग क्या, तो होलसेल का मतलब है देखिए बड़े इंडस्ट्रीज और जो यहाँ पर फर्म वगैरह होते हैं उनको लोन प्रोवाइड करना। रिटेल यानी पब्लिक जनरल हम जैसे आप जैसे लोगों को यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट से यहाँ पर लोन देने की जो प्रोसेस होती है उसको रिटेलिंग का बिजनेस हम कह सकते हैं। अभी यहाँ पर देखिए इस कंपनी का मार्केट कैप है 5896 करोड़ का और कंपनी का आरओसीई यहाँ पर निगेटिव नज़र आता है। ये थोड़ा पॉइंट सोचने लायक है और इस पर हमें आगे जो डिटेल्स है वो देखकर और भी डीपली पता चल जाएगा। अब मैं बात करना चाहूँगा इसके कंपैरिजन में कौन से बैंक्स आते हैं, तो कंपैरिजन के अंदर H D F C, I C I C I, Kotak Mahindra bank, Axis bank, individual banks, यहाँ पर देखिए और भी small A U small finance भी और बाद में से आर बी एल भी, यहाँ पर इस कंपनियों के नाम आते हैं कॉम्पिटिटर के रिलेटेड। तो ये कॉम्पिटिटर है इस कंपनी के। अब इसके नेट प्रॉफिट में कैसा परफॉर्मेंस है, तो कंपनी अब तक यहाँ पर 2022 मार्च के क्वार्टर तक लॉस में थी। अभी यहाँ पर कंपनी ने जो इम्प्रूवमेंट दर्ज की है अपनी, तो अभी प्रॉफिट हुआ है। पहले भी कंपनी के अंदर अनसर्टेनिटी थी, प्रॉफिट के मामले में कंपनी कम ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दिखा रही थी। अब इसके शेयर होल्डिंग के बारे में हम देख लेते हैं कि कंपनी की शेयर होल्डिंग कैसी है। थोड़ा कंपनी में बहुत सा डाटा अलग ही दिखाई देता है थोड़ा। आप यहाँ पर इसमें एफ आई एस का पूरा स्टेक देख सकते हैं। कंट्रोल यहाँ पर हम कहेंगे तो एफ आई एस के पास ही है, क्योंकि पब्लिक यानी पब्लिक है, हर किसी यहाँ पर investor के पास अलग-अलग शेयर्स है, वो कोई यहाँ पर बंच नहीं है या उनका कंट्रोल एक के पास नहीं है। बट इसमें कंट्रोल की बात करें तो आपको नज़र आएगा F I S twenty eight point five zero percent उनके पास स्टेक है। और आपको पता है कि एफ आई एस ने करीब दो लाख या डेढ़ लाख के करोड़ का यहाँ पर माल बेचा है। अभी जो हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिला मार्केट में, आपने देखा ही होगा इतना ज़बरदस्त सेल हुआ और उसके अंदर उन्होंने पैसा निकाला है, तो उनके तरफ से स्टेक बेचा गया है। डी I S, D I S देखेंगे तो डी I S ने भी यहाँ पर इसके अंदर शेयर बेचे हैं। उनके पास पहले उन्नीस परसेंट था स्टेक, अभी ओनली यहाँ पर इलेवन परसेंट है। तो थोड़ी सोचने लायक बात है कि इस कंपनी में बड़े निवेशक का इंटरेस्ट कम हो रहा है। अभी भी उनके पास स्टेक ज़रूर अच्छा है, बट थोड़ा कम किया गया है। और अभी गवर्नमेंट देखेंगे तो गवर्नमेंट के पास ऑलरेडी zero point three six percent है और सबसे ज़्यादा छोटा शेयर है बोलकर देखिए पब्लिक का पैसा है। और पब्लिक भी देखिए fifty nine point five zero percent stake खरीद कर बैठ गई है। तो ये देखना चाहिए हमको कि हम किस कंपनी में हैं, उसके फंडामेंटल कैसे है, क्या चल रहा है, वो देखकर आप डिसीजन लेंगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा। अब मैं आपको इसका चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ। मेरा एनालिसिस आपको पॉइंट टू पॉइंट रहेगा और आप देखिए मैं जो आपको डिटेल बता रहा हूँ आपको डिसीजन लेने में बहुत इजी होगा और आप खुद ले पाएंगे, मुझे बताने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी वीडियो देखकर। ये स्टॉक ऑलरेडी देखिए आज सिक्सटी सेवन परसेंट है ऑल टाइम में, और इसके जो यहाँ पर हम fifty tick high top to bottom पकड़े तो एट्टी फाइव परसेंट बोले तो सौ रुपये की चीज़ आपको पच्चीस में मिल रही है। और इसका फिफ्टी टिक हाई कितने रुपए का है ये भी आप देखेंगे तो अंदाज़ा आपको आ जाएगा। ये साढ़े छः सौ रुपये के करीब चलने वाला शेयर है और आज सौ पर है। तो इसमें आप निवेश करने के बारे में जो यहाँ पर आपका परफॉर्मेंस कैसा रहना चाहिए, तो मैं आपको कंपनी की जो अनाउंसमेंट है, जो न्यूज़ है, वो बताकर पूरी तरीके से डिटेल के साथ प्रेजेंट कर देता हूँ। कंपनी ने अभी बाईस तारीख को आज ही अनाउंस किया है शेयर बेचने के बारे में। आप पढ़ सकते हैं द सब्जेक्ट यहाँ पर in intimation under the regulation thirty of the securities and exchange board of India listing, यहाँ पर ऑब्लिगेशन वगैरह बताया है। Regulation two thousand twenty five sales of the share of the, देखिए शेयर जो शेयर्स है वो सेल करने के बारे में कहा गया है, वो भी एक इंजीनियरिंग कंपनी को बाय द बैंक तरफ से, बैंक के तरफ से ये शेयर बेचने वाले वो। और आप ये पढ़ भी सकते हैं कितनी सारी क्वांटिटी है, छः लाख पचास हज़ार ये क्वांटिटी रहेगी शेयर्स की और ये बेचने वाले हैं। इसका बेनिफिट ऑलरेडी कंपनी को ही मिलेगा, कोई ना कोई प्लान होगा। फाइनेंशियल डिसइन्वेस्टमेंट के बारे में यहाँ पर हम कहेंगे तो भी यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि ये भी कंपनी के लिए कोई ना कोई अच्छा डिसीजन ही होगा, क्योंकि देखिए कोई भी कंपनी अपना परफॉर्मेंस या शेयर होल्डिंग के अंदर परसेंटेज के अंदर जो बदलाव करती है, कोई तो भी बड़ा डिसीजन लेने के पहले शेयर होल्डर का अप्रूवल लिया जाता है और ये अप्रूवल लेकर ही पूरी प्रोसेस चल रही है बोलकर इसमें घबराने की बात नहीं है, ये आप ज़रूर अंडरस्टैंडिंग कर लेना। शेयर बेचे जा रहे हैं इसका मतलब क्या कंपनी बर्बाद नहीं हो गई, ये बात आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कर कर चल सकते हैं। थोड़ा यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात यह है कि RBL bank introduce super senior citizen FD with 7.75 interest. तो इस बैंक ने छप्पड़ फाड़ कर बेनिफिट देने का डिसाइड किया। किसको? सीनियर सिटीजन। सीनियर सिटीजन जो भी रहेंगे, रिटायर पर्सन, उनको यहाँ पर इसका बेनिफिट मिलेगा। वो भी बहुत अच्छा इंटरेस्ट है। एक लाख पर यहाँ पर उनको सात हज़ार सात सौ पचास रुपये का इंटरेस्ट एक साल को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं जिनको यहाँ पर अभी एक लाख की बात हो गई है, किसी ने एक करोड़ रुपए रखा बैंक में तो उसको यहाँ पर देखिए सात लाख मिल जाएंगे। तो ऐसी बात है, एफडी का भी बेनिफिट ज़्यादा पैसे रहने के बाद ऑटोमेटिक हो जाता है। तो इस सीनियर सिटीजन के लिए ये डिसीजन है। अब ये इसके अंदर हम ज़्यादा जाकर देखेंगे नहीं कि कितने एज के बाद में देने वाले। देखिए यहाँ पर है, अब वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अस्सी, अस्सी साल के ऊपर के लोगों को ये मिलेगा। तो अभी यहाँ पर जो जो लोग अभी वर्क कर रहे हैं या अवेलेबल है उनको सबको बेनिफिट ये मिल ही जाएंगे। आज यहाँ पर इस स्टॉक में पचास लाख क्वांटिटी खरीदी गई है। पूरे दिन में डेढ़ करोड़ के ट्रांजैक्शन हो गए बाइंग एंड सेलिंग के। तो ऐसे छोटे शेयर को टारगेट यहाँ पर काफ़ी लोग बनाते हैं, कम पैसों में अच्छी क्वांटिटी आती है। ये देखिए बदलाव बहुत किए गए हैं, मैं आपको इसलिए ही बता रहा हूँ कि आप यहाँ पर समझिए। मुझे नहीं लगता था कि आपको शेयर सेल्स जो किए गए हैं उसको बताने से अच्छा ये बाकी की चीज़ें बतानी अच्छी है आपके लिए। यहाँ पर RBL bank inform the exchange about appointment of the mister Gopal Jain in non executive and non independent director of the company 2020। ये जो अभी का यहाँ पर आज का डेट है उस दिन की अनाउंसमेंट है, ये पढ़ सकते हैं। और भी ये और भी अपॉइंटमेंट किया गया है। RBL bank limited has inform the exchange about appointment of doctor Shiv Kumar जो है उनको भी यहाँ पर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ऑफ कंपनी किया गया है। तो ऐसे अच्छे खासे बोर्ड मीटिंग में डिसीजन लिए गए और ये फंड रेजिंग का ही मामला है। मैं आपको ब-, जो बता रहा था शेयर सेल करना फंड रेजिंग के बारे में ही है और इसका बेनिफिट ही कंपनी को होगा। तो आप ये छोटी-छोटी चीज़ें समझेंगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा कंपनी के बारे में। तो आप डिसीजन ले सकते हैं। देखिए काफ़ी डिस्काउंट में स्टॉक अवेलेबल है, आप रिस्क से ले सकते हैं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको दस हज़ार में ये कंपनी के सौ शेयर मिल जाएंगे। सौ शेयर खरीद कर भी आप बहुत अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं, चाहे आप रिस्क लेंगे तो। Thank you.